हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सना और मैं आप सबका welcome करती हूँ मेरे चैनल पर जिसका नाम है Voice Over Woman. आप देख रहे हैं मेरे Kashmir Series की 5th video. अगर आपने बाकी की 4 वीडियोस नहीं देखी है तो don't worry, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी, आप ज़रूर देख लेना। तो ये था न्यू डे यानी कि 1 दिसंबर 2021 और हम निकल गए थे gulmarg से pahalgam जाने के लिए। gulmarg से pahalgam जाने के लिए 3.5 टू 4 आवर्स का टाइम लगता है। हम gulmarg से मॉर्निंग में 10 AM को निकले थे, बट हमें पहुंचते पहुंचते pahalgam अराउंड 3:30 हो गए क्योंकि हम बीच में शॉपिंग वगैरह के लिए भी रुके थे। pahalgam में हमारे होटल का नाम था होटल बॉम्बे पैलेस। ये भी एक 3 स्टार होटल है। बहुत अच्छा रूम मिला था हमें, रूफ स्लांटिंग्स थी और व्यू तो बहुत ही ब्यूटीफुल था। सामने ही snow covered mountains थे। तो अब बज रहे थे शाम के 4 और सनसेट का टाइम था 5:30 PM। तो हमने सोचा क्यों ना ये टाइम हम यूटिलाइज़ कर ले, कुछ नियर बाय देख कर आ जाए। तो हमें रिसेप्शन से पता चला कि यहाँ पे एक lidder river है जो कि पूरे pahalgam में फ्लो होती है और वो तकरीबन 73 किलोमीटर्स लॉन्ग है। तो हमने सोचा क्यों ना वहाँ जाकर lidder river को देख लिया जाए। तो यहाँ पर हमने हमारी इवनिंग स्पेंड की और सनसेट से पहले हम हमारे होटल में रिटर्न आ गए। इस तरह हमारा डे 3 गुजर गया। गुड मॉर्निंग, आज है डे 4 यानी कि 2 दिसंबर 2021 और जैसे कि आप देख सकते हो हमारी विंडो में से snow covered mountains दिखाई दे रहे हैं और ये सबसे अच्छी चीज़ थी सुबह उठकर देखने के लिए। और आज का हमारा फुल डे साइट सीइंग का प्लान था जिसमें Aru valley, बेताब वैली, चंदनवाड़ी और छोटे मोटे पॉइंट्स हम कवर करने वाले थे। तो सुबह ब्रेकफास्ट के बाद हम निकल पड़े Aru valley देखने के लिए। pahalgam में आने के बाद हमें make my trip वालों की तरफ से दूसरा ड्राइवर मिला जो कि pahalgam का ही लोकल था। pahalgam में ये लोग बाहर के ड्राइवर्स को अलाउ नहीं करते क्योंकि उन्हें भी तो कमाने के लिए कुछ चाहिए होता है।
तो Aru valley जाते वक्त यहाँ पे रास्ते में एक पॉइंट था जिसका नाम था व्यू पॉइंट, और लिटरली ये पॉइंट ऐसा लग रहा था कि हम सिर्फ मूवीज़ वगैरह में देखते हैं, ये कुछ कुछ अलग ही था, ब्रेथ टेकिंग व्यू था ये। तो फाइनली हम पहुँच गए Aru valley. ये बहुत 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 ही ब्यूटीफुल था, सबसे बेस्ट प्लेस थी हमारे पूरे Kashmir ट्रिप की। मुझे बहुत पसंद आया Aru valley. और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोल्ड था, बहुत ठंडी लग रही थी। और मैंने यहाँ kashmiri costume पहना और बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक किए। और सच में ये जो Scenic beauty है ना, ये हमें सिर्फ Kashmir में ही देखने मिल सकती है। इसीलिए तो कहा जाता है कि Kashmir जन्नत है, Kashmir is heaven on earth, and I truly believe this saying.
हाँ, क्या चार्जेस है?
150 with dress.
Jewellery वगैरह नहीं है?
जो भी वो सब कुछ है ना,
है सर।
150 ड्रेस के साथ जो वाला साइज आप बनाएगा, फोटो का गारंटी आएगा। गारंटी।
कितने वाइब्रेंट कलर्स थे क्लोथ्स के, I just loved it. As you can see, lidder river यहाँ पर भी फ्लो हो रही थी। Just look at me, moment को खुल के जी रही थी मैं, बस एब्जॉर्ब कर रही थी पॉजिटिविटी, नेचर को, और बहुत खुशी हो रही थी। कुछ 12:30 हो रहे थे हमें Aru valley देखते देखते, फिर हम कुछ और पॉइंट्स देखने चले गए और मोर देन हाफ डे बचा था और हमने बहुत कुछ किया। तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहे इस Kashmir Series में। मैं अगली वीडियो में ज़रूर बताऊंगी कि हमने pahalgam में और क्या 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 किया। मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मैं आपको जल्द ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें, खुश रहे एंड कीप स्माइलिंग।